हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं हूं Sunita, viral recipe check channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आलू का एकदम रसीला दानेदार tasty halwa, जो खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और दिखने में भी वो कितना सुंदर लग रहा है। तो आप चाहें तो इसे व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। आइए इसे बनाना शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलूओं को अच्छे से बॉईल कर लिया। बॉईल करने के बाद अब हम इसे आलू मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे। मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे आलूओं को बॉईल किया है। आप चाहें तो बड़े आलूओं को काट कर अच्छे से बॉईल कर लीजिए। अब हम आलू मैशर से अच्छे से मैश कर लेंगे। आपके पास मैशर नहीं है तो आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है। अब हम इस हल, aloo ka halwa बनाना शुरू करते हैं। हलवा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और अब हम इसमें देसी घी डालेंगे। कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे, जिसमें जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी है वो सोख जाए। तो अब हम इसमें देसी घी डालेंगे। मैं यहाँ पर गाय का देसी घी से ये टेस्टी सा हलवा बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर लगभग दो बड़े चम्मच के करीब घी डाला है। घी को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। तो घी यहाँ हमारा अच्छा से गर्म हो गया है। जो हमने आलू को मैश करके रखा था वो आलू हम इसके अंदर डाल देंगे। धीरे धीरे करके हम इसके अंदर आलू डाल देंगे। तो यहाँ पर हम आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद आलू डालने के बाद हम घी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो तीन ही मिनट पकाना है। आलू का हलवा खाने में टेस्टी होता है, लेकिन इसे बनाना बहुत ही आसान होता है। आप इसे इजी और मिनटों में बनाकर खा सकते हैं। इसमें ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है। दो तीन मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें चीनी डाल लेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार चीनी डाल सकते हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ी ज़्यादा चीनी डाल लीजिए, अगर मीठा कम पसंद है तो थोड़ी कम चीनी डाल लीजिए। अब हम इसे चीनी घुलने तक अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर चीनी अच्छे से घुल चुकी है। तो अब हम इसमें नारियल का बुरादा डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, लेकिन आलू के हलवे में नारियल का बुरादा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये हमारा टेस्टी दानेदार aloo ka halwa बनकर तैयार है। देखिए दिखने में भी कितना रसीला और अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से आप मिनटों में आलू का टेस्टी सा हलवा बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे नीचे उतार लेंगे। आलू के हलवे को हम एक प्लेट में डाल लेंगे, अच्छे से सर्व कर लेंगे। आप जिस बर्तन में सर्व करना चाहते हैं उस बर्तन में हम इसे डाल लेंगे। सर्व करने के बाद अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाल देंगे, जिसे दिखने में भी टेस्टी और यमी लगे। तो ये टेस्टी सा यमी सा aloo ka halwa बनकर तैयार है। एकदम लाजवाब और रसीला टेस्टी सा aloo ka halwa बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसे व्रत में भी खा सकते हैं। अगर आपको भूख लगी हो तो झटपट मिनटों में बनाकर इसे खा सकते हैं। तो ये recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.